Good morning friends, welcome back to myshaz kitchen. देखिए, methi की कई तरह की रेसिपीज़ आपने बनाई होगी और खाई होगी, लेकिन आज मैं आपके लिए एकदम न्यू ब्रांड methi ki recipe लेकर आई हूँ। ये है methi ka thecha. आप इसे methi ki sabji बोल सकते हैं, methi की chutney बोल सकते हैं, जिसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ ये बनती है और खाने में ये इतनी ज़्यादा मज़ेदार है कि दो से चार पराठे आप कब खा लेंगे आपको पता भी नहीं चलेगा। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो एंड तक देखिए और पसंद आए तो लाइक, share और चैनल को subscribe करना मत भूले। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक जूड़ी इतनी फ्रेश methi की भाजी ली है। देखिए, methi winter season में भारी मात्रा में अवेलेबल होती है, जो खाना बहुत ही ज़्यादा healthy होता है फ्रेंड्स। और methi की कई तरह की रेसिपीज़ आप घर पे बनाते भी हो, लेकिन आज आप इस तरीके से methi ka thecha भी बना करके देखिए, यकीन मानिए फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनता है। तो सबसे पहले methi की हमें इस तरीके से पत्तियाँ तोड़ लेनी है। पत्तियाँ तोड़ने के बाद हम इसे अच्छे से वॉश कर लेंगे। देखिए, इसे थोड़ा सा टाइम लगता है फ्रेंड्स पत्तियाँ तोड़ने में, तो सभी methi की पत्तियाँ मैं इसी तरीके से तोड़ लेती हूँ। और यहाँ पर देखिए, पत्तियाँ तोड़ करके मैंने दो से तीन पानी से इसे धो लिया है। इसके बाद मैंने यहाँ पर लिया है दो बड़े साइज़ के रफली चॉप किए हुए टमाटर और 100 ग्राम इतनी हरी मिर्ची। हरी मिर्ची की क्वांटिटी आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं, बट ये हम ठेचा बना रहे हैं तो इसमें थोड़ी सी मिर्ची की क्वांटिटी हमें ज़्यादा ही रखनी होती है। इसी के साथ आधी कटोरी इतनी मैंने यहाँ पर मूंगफली का पाउडर लिया है। आप रोस्टेड मूंगफली का पाउडर भी ले सकते हैं। और ठेचा बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक पैन गैस पे रख दिया है फ्रेंड्स, और पैन भी अच्छे से गर्म हो चुका था, तो दो table spoon इतना oil इसमें ऐड करेंगे। oil को अच्छे से गर्म होने देंगे। इसके बाद गैस का फ्लेम लो कर देना है। अभी इसमें हमें ऐड करना है एक चम्मच इतना साबुत जीरा। जीरे को थोड़ा सा चटकने दीजिए, गैस का फ्लेम बिल्कुल भी हाई मत कीजिए फ्रेंड्स। और जो चीज़ें हमने यहाँ पर ली ना, ये हरी मिर्चियाँ, कट किए हुए टमाटर, methi की भाजी, सारी चीज़ें हमें एक साथ ही इसमें डाल देना है। इतना सिंपल तरीका आपने कहीं नहीं देखा होगा फ्रेंड्स। सारी चीज़ें बस एक साथ ही पैन में डाल दीजिए और बस उसे पका लीजिए। इंस्टेंट हमारा methi ka thecha बनकर के तैयार हो जाएगा। ये देखिए, अभी हमें इसमें डालना है स्वाद अनुसार नमक, तो एक चम्मच भरकर इतना नमक मैंने इसमें डाल दिया है। मिर्ची की क्वांटिटी ज़्यादा है ना, तो नमक भी हमें थोड़ा सा ज़्यादा डालना होगा। और इसी के साथ एक चौथाई चम्मच इतना हल्दी पाउडर भी डाल देते हैं। और इसके बाद ना ये जो मूंगफली का पाउडर है वो भी इसमें डाल देंगे। बिल्कुल भी इसमें हमें पानी नहीं डालना है फ्रेंड्स। जो भी पानी इसमें होगा ना वो टमाटर से और methi से आ जाएगा और बहुत ही अच्छे से ये हमारा ठेचा बनकर तैयार होगा। तो बस अभी इसे लिड से इस तरीके से कवर कर लेंगे और गैस का फ्लेम लो ही रखकर सात से आठ मिनट तक हमें इसे पकने देना है। बस इसी प्रोसेस में सारी चीज़ें अच्छे से पक जाएगी फ्रेंड्स। लेकिन आपको चेक करना है तो एक आध बार इसको आप चेक कर सकते हैं। देखिए, मैंने पाँच मिनट के बाद इसे खोल लिया फ्रेंड्स। ये देखिए, सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे से पक रही हैं, लेकिन और दो मिनट के लिए इसे पका लेते हैं ताकि पानी की क्वांटिटी और थोड़ा कम हो जाए। तो मैंने और इसे लीड से कवर कर दिया।
और फाइनली फ्रेंड्स सात मिनट के बाद ये देखिए मैंने लीड को हटा दिया है। देखिए सारी चीज़ें देखिए कितनी अच्छे से पक चुकी है। मेथी का कलर देखिए पूरी तरीके से चेंज हो चुका है। हरी मिर्च भी अच्छे से पक चुकी है और टमाटर को तो पकने को ज़्यादा टाइम नहीं लगता। तो बस अभी हमें इसे अच्छे से मैश करना है। आप चाहे तो चम्मच से भी इसे मैश कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर इस तरीके से एक मैशर लिया है और मैशर से मैं इसे मैश कर लूँगी। अगर आपको इस तरह से इसे मैश करना नहीं है तो इसे ठंडा होने के बाद आप मिक्सी के जार में डाल करके भी पीस सकते हैं। लेकिन जो टेस्ट इस तरह से मैश करने से आता है ना फ्रेंड्स, उस तरह का टेस्ट मिक्सी के जार में पीसने से नहीं आता, क्योंकि जब हम इसे मैश करते हैं ना तो सारी चीज़ें एकदम दरदरी सी मैश हो जाती है और अगर हम मिक्सी के जार में डालते हैं तो सारी चीज़ें एकदम फाइन पेस्ट बन जाएगी। तो फ्रेंड्स हो सके तो इसी तरीके से इसे मैश करके बना लीजिए। यहाँ पर ना गैस का फ्लेम ऑन ही रखा है फ्रेंड्स, क्योंकि टमाटर को मैश करने के बाद टमाटर और थोड़ा पानी रिलीज़ कर लेगा, जिसे मुझे सुखाना था, और इसी तरीके से मैं इसे मैश कर लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैं कोशिश करती हूँ कि आपके लिए एकदम नई रेसिपी सिंपल से सिंपल तरीके से बना करके शेयर करूँ, ताकि आप भी इसे घर पे आसानी से बना सके बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ। तो अगर आपको मेरी वीडियोस, मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मायशा's किचन यूट्यूब चैनल को subscribe कीजिए और जो बाजू में बेल आइकॉन होता है उसे भी प्रेस कीजिए, ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलते रहे और आप मेरा वीडियो सबसे पहले देख सकें। तो फ्रेंड्स मैश करने के बाद और दो मिनट के लिए मैंने ठेचे को पका लिया और ये देखिए ऑयल ना इसका हल्के से रिलीज़ हो रहा है और कितना अच्छा कलर का यहाँ पर ठेचा बनकर तैयार हुआ है फ्रेंड्स। तो बस अभी गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऊपर से डाल देंगे। तो बस फ्रेंड्स एकदम अलग सा चटाकेदार मज़ेदार अगर आपको मेनू चाहिए ना तो इस तरीके से बनाइएगा methi ka thecha और उसके साथ आप ले लीजिएगा गर्मा गर्म ज्वार या बाजरा रोटी और एक गिलास इतनी छाछ। इसका कॉम्बिनेशन इतना बढ़िया है ना फ्रेंड्स, प्लीज़ आप इसे मेरे कहने पर एक बार घर पे ट्राई कीजिए। और आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, अपने दोस्त रिश्तेदारों में शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।